कबीरा खरा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे का होए। कबीरदास जी कहते हैं, बोली एक अनमोल है, जो कोई बोले जानी, हिये तराजू तौली के तब मुख बाहर आनी। अर्थात जो कोई भी व्यक्ति सही बोली बोलना जानता है, जो अपने मुख से बोलने या वाणी का मूल्य समझता है, वह व्यक्ति अपने हृदय के तराजू में हर एक शब्द को तोल कर ही अपने मुख से निकालता है। बिना सोचे समझे बोलने वाले व्यक्ति मूर्ख होते हैं। रहीम कहते हैं, मन मोती अरु दूध रस, इनकी सहज शुभाए, फट जाए तो ना मिले, कोटिन करो उपाय। अर्थात मन मोती, फूल, दूध और रस जब तक सहज और सामान्य रहते हैं तो अच्छे लगते हैं, परंतु यदि एक बार ये फट जाएं तो करोड़ों उपाय कर लो, वह फिर आपस में अपने सहज रूप में नहीं आ पाते। रहीम कहते हैं, जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष बयापे नहीं लिपटे रहत भुजंग। अर्थात जो अच्छे स्वभाव के मनुष्य होते हैं उनको बुरी संगति भी बिगाड़ नहीं पाती। जैसे जहरीले सांप चंदन के वृक्ष से लिपटे रहने पर भी उस पर कोई जहरीला प्रभाव नहीं डाल पाते। रहीमन धागा प्रेम का मत तोरो चटकाए, टूटे फिर ना जुरे, जुरे गांठ पड़ जाए। रहीम कहते हैं, प्रेम का नाता नाजुक होता है, इसे झटका देकर तोड़ना उचित नहीं होता। यदि यह प्रेम का धागा एक बार टूट जाए तो फिर इसे जोड़ना कठिन हो जाता है, और यदि जुड़ भी जाए तो ऐसा हो जाता है जैसे टूटे हुए धागों के बीच में गांठ। बड़े काम ओछो करे तो ना बड़ाई होए, ज्यों रहीम हनुमंत को गिरिधर कहे न कोय। अर्थात जब छोटी सोच के लिए लोग बड़े काम करते हैं तो उनकी बड़ाई नहीं होती। जैसे जब हनुमान जी ने धोलागिरी पर्वत को उठाया था तो उनका नाम गिरिधर नहीं पड़ा, क्योंकि उन्होंने पर्वतराज को क्षति पहुंचाई थी। पर जब श्री कृष्ण ने पर्वत उठाया तो उनका नाम गिरिधर पड़ा, क्योंकि उन्होंने सभी लोगों की रक्षा के लिए पर्वत को उठाया था।
वे रहीम नर धन्य है पर उपकारी अंग, बाटन वारे को लगे ज्यों मेहंदी को रंग। रहीम जी कहते हैं कि वे लोग धन्य हैं जिनके शरीर सदा सबका उपकार करता है। जिस प्रकार मेहंदी बांटने वाले के अंग पर भी मेहंदी का रंग लग जाता है, उसी प्रकार परोपकारी का शरीर भी सुशोभित रहता है। बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।